हेलो दोस्तों, welcome back to the channel again. आज की वीडियो में आप डिस्कस करने वाले हैं MFL की तरफ से अपडेट आई है। अपडेट बहुत बढ़िया है और यहाँ पे जो है डायरेक्ट सिलेक्शन है Madras Fertilizers Limited की तरफ से और आप में से बहुत सारे एलिजिबल है। आप वीडियो को एंड तक देखना, सारी चीजें मैं आपको डिस्कस करूंगा, एलिजिबिलिटी पहले बता दूंगा और अगर आप एलिजिबल हो तो मैं सजेस्ट करूंगा आप बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कीजिए। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हो अगर आपको इसी तरीके की latest job updates and career guidance की वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर जरूर से करना। एक बार आप eligibility criteria सुन लो, उसके बाद अपने उन दोस्तों को ये वीडियो शेयर करो जो कि एलिजिबल है और जल्दी से लाइक का बटन प्रेस कर दो। अब यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहले सीधा eligibility criteria के बारे में बात करूंगा, कौन एलिजिबल है। सबसे पहले तो अगर आपने 2018, 19, 20 से अपना ग्रेजुएशन B.E/B.TECH या Diploma पास किया है तो आप एलिजिबल हो। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये अप्रेंटिसशिप है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे रुकना जाना मत, क्योंकि ये अप्रेंटिसशिप के अंदर आपको जो स्टाइपेंड मिल रहा है वो बाकी जो अप्रेंटिसशिप होती है उससे यहाँ पे डबल मिल रहा है, मतलब कि डबल से भी ज्यादा वैसे तो मिल रहा है। बाकी जगह पे 8000, 9000 होता है, लेकिन इसके अंदर 20,000 पर मंथ का स्टाइपेंड है। और सिलेक्शन प्रोसीजर के अंदर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आपके एजुकेशन के मार्क्स को काउंट किया जाएगा, कोई यहाँ पे रिटन टेस्ट, कोई इंटरव्यू नहीं है, ना ही आपको कोई फीस यहाँ पे पे करनी है। चलिए मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। अगर आपने अपना B.E/B.TECH chemical से किया है, पेट्रोकेमिकल से किया है, पेट्रोलियम यहाँ पे मैकेनिकल से हो, ऑटोमोबाइल से हो, इलेक्ट्रिकल से हो, इलेक्ट्रॉनिक्स से हो, या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन से हो, सिविल से हो, IT या कंप्यूटर साइंस, आप इन ब्रांचेस वाले हो, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। तो सारी ब्रांचेस आ गई और यहाँ पे कंप्यूटर साइंस को छोड़ के बाकी जितनी भी ब्रांचेस मैंने बताई वो सेम ब्रांचेस से अगर आपने Diploma किया है रिसेंटली तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो Diploma की अलग वैकेंसी है, यहाँ पे डिग्री वालों की अलग वैकेंसी है। Graduate Apprenticeship की जो पर मंथ की स्टाइपेंड है वो 20,000 है और यहाँ पे जो है Technician Apprenticeship की जो पर मंथ की स्टाइपेंड है, मतलब Diploma वालों की, वो 17,000 है। तो ये आपको अच्छा लगा होगा और यहाँ पे जो है एक साल की ये अप्रेंटिसशिप रहेगी। नाउ अप्लाई करने की प्रोसीजर सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ। एज लिमिट यहाँ पे जो रूल्स होते हैं उस हिसाब से होती है, लेकिन अगर हम बात करते हैं यहाँ पे बाकी चीज़ों की, जैसे कि यहाँ पे अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर दी है तो आप वापस से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और आपका सिलेक्शन प्रोसीजर जो है वो इन्होंने बता दिया है based on the percentage of marks obtained in the basic prescribed qualification. आपके क्वालिफिकेशन में कितने मार्क्स है उस बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। और मेरे हिसाब से अगर आप अपनी कॉलेज में 8.5 CGPA तक ला चुके हो तो आपके सिलेक्शन के चांसेस यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। अप्लाई कर देना, सीधा सिलेक्शन हो जाएगा और आपकी अभी एक साल तक ये अप्रेंटिसशिप शुरू हो जाएगी और आगे चल के आपके पास और भी अपॉर्चुनिटीज होगी। इसको एज ए एक्सपीरियंस काउंट करके आपको आगे जॉब मिल सकती है। और वैसे यहाँ पे बॉन्ड नहीं होता है, बीच में अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप वैसे छोड़ सकते हो, लेकिन एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करने के बाद आप छोड़ सकते हो। अब किस तरीके से अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको जाना होगा MHRD nets portal पे, जहां पे आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, अपनी प्रोफाइल अप्रूव करवानी होगी और जैसे ही प्रोफाइल अप्रूव हो जाती है आप अप्लाई कर सकते हो। लिखना होगा Madras Fertilizers Limited की तरफ से। यहाँ पे मैं कोशिश करूंगा कि मेरी जो MHRD nets portal की जो प्रोफाइल है उस पर से सर्च करके इस बार बताऊं MFL की वैकेंसी, तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट दिख जाएगा अगर मैं आप कर पाऊंगा, क्योंकि मेरा पास आउट ईयर इसमें नहीं आता है तो मे बी मुझे ना भी दिखाए। काफी स्टूडेंट्स कंप्लेन करते हैं कि ये चीज नहीं दिखा रहा है, तो मे बी आपकी प्रोफाइल के बेसिस पे उसको सर्च रिजल्ट्स में लेके आना है या नहीं आना है, ऐसे सिस्टम भी रखी हो। लेकिन हाँ, अगर मुझे दिखता है तो जरूर से मैं आपको बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे इन्होंने बता दिया है Madras Fertilizers Limited, आपको सर्च करना होगा और फिर आपको अप्लाई करना होगा। वही एक अप्लाई करने की प्रोसीजर है और वही आपको करना होगा। आपको कोई ट्रैवलिंग अलाउंस और बोर्डिंग नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, आपको वहीं पर रह के सब कुछ मैनेज करना होगा। तो मैं जानता हूं आपके दिमाग में सवाल होगा कि कहां पे अप्रेंटिसशिप करनी होगी, तो MFL मनाली और चेन्नई ये दोनों में वैकेंसी आई है, तो हो सकता है आपको यहाँ पे दोनों में से कोई एक जगह पे पोस्टिंग मिले। और अगर आप आसपास से बिलोंग करते हो ना, मनाली के आसपास से या चेन्नई के आसपास से, तो भाई बिल्कुल अप्लाई कर दीजिए। कोई यहाँ पे आपको यहाँ पे आंख बंद करके अप्लाई कर देना चाहिए, ये मेरा पर्सनल सजेशन है। अगर मैं आपकी जगह पे होता और मुझे ये लोकेशन होता तो मैं ज़रूर से अप्लाई कर देता, ये कोई यहाँ पे टेंशन है ही नहीं। लेकिन इसकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी है। वैसे ये पंद्रह फरवरी को ही ओपन हुआ है, कल ही ओपन हुआ है और आज मैं आपको वीडियो के थ्रू यहाँ पे बता रहा हूं। तो आपके पास दस दिन का टाइम है। MHRD nets portal को अप्रूव करने में सात दिन लगेंगे अभी, लेकिन मैंने इसको तीन दिन में किया था, लेकिन तब ट्रैफिक कम रहता था, अभी ज्यादा है, तो भाई वो वीडियो चेक कर लीजिए। लेकिन वो तीन दिन की जगह पे अभी आप समझ के चलना आपको सात दिन लगेंगे। तो ये वीडियो में मैंने पूरी प्रोसेस समझाई है कि आपको क्या क्या चाहिए। देखो यार, गलती करके फिर आना मत मेरे पास कि भाई यहाँ पे मैंने ये गलती कर दी है, अभी मुझे वापस से एडिट करना है। तो एडिट करने की प्रोसेस मुझे नहीं पता है, नहीं मैंने किया है, लेकिन हाँ जब मैं ये प्रोफाइल बनाने बैठा था तो संभाल के आराम से किया था। तो आप भी वही कीजिए, शांति से वो वीडियो एक बार देख लीजिए, इतनी जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि मैंने ये गलती कर दी, अब इसको एडिट कैसे करूँ। आप डिग्री वाले और Diploma का फॉर्म भर देते हो, यार क्या यार मुझे समझ नहीं आता है कि आप क्या, क्यों ऐसा करते हो। आराम से जो भी डिटेल्स है सारे सेंटेंस पढ़ के आराम से फिलअप करो ना फॉर्म। सो आई होप आपको चीजें समझ में आ रही होगी। शॉर्ट लिस्टिंग जो होगी, मतलब जो भी कैंडिडेट्स को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा उसकी डिटेल फोर्थ ऑफ मार्च को आ जाएगी, मतलब कि बहुत जल्दी हो जाएगा और बहुत ही जल्दी आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए Madras Fertilizers Limited पे बुलाया जा सकता है। सो आई होप आपको सारी चीजें समझ में आ गई होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर से बताना, और आप में से कौन-कौन अप्लाई कर रहा है, और अगर आपको यहाँ पे इसका शॉर्ट लिस्टिंग का मेल आता है, आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाता है, तो मुझे जरूर से इंस्टाग्राम पे बताना। ये मेरी आईडी है, आप चेक कर लेना और मुझे बताना। काफी खुशी होती है जब ऐसे मैसेजेस आते हैं। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।